अधर्म पर लहराती धर्म की विजय पताका का नाम है महाभारत घमंड के दंभ पर विनमरता का प्रहार है महाभारत छल से छलनी होते शरीर पर वचनों का मरहम है महाभारत कलंके तृष्टों की काल कोठरी में मित्रता की परा काश्ठा है महाभारत ये वही महाभारत है जिसने भाई को भाई के विरुध शस्त्र उठाने को मजबूर तो किया परंतु अंतिम सांस तक मित्रता धर्म निभाने का होसला भी दिया जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ उस मित्रता की जिसमें कर्ण की दानवीरता का हृदय तो धलक रहा था परंतु उस धलकन पर अधिकार था दुर्योधन की अधर्मी सोच का और ऐसी मित्रता को निभाना कोई सरल कारे नहीं होता परंतु जब शत्रु एक हो तब सूर्य पुत्र कर्ण पर भी अधर्मी दुर्योधन का ग्रहन लग सकता है और यही हुआ भी था भले ही कर्ण के रत का पईया धरा में धस गया हो परंतु दोनों की मित्रता का पईया कभी डगमगाया नहीं और यही कारण है कि आज हिमाले के बीच कर्ण और दुर्योधन की दोस्ती की मिसाल को देखा जा सकता है परंतु इस बार सूर्य पुत्र कर्ण पर अधर्मी दुर्योधन का ग्रहन नहीं लगा बलकि इस बार स्वेम दुर्योधन ही ग्रहन की भेट चड़ गया क्या है इस घटना के पीछे रहस्य ये जानने के लिए हमें चलना होगा हिमाले के बीच बसे उत्तरा खंड के गड़वालक शेत्र में जहां इस्थित है उत्तरकाशी और यहीं है कंड दुर्योधन की मित्रता की मिसाल वो मंदिर जो अद्भुत हैं उत्तरकाशी के जखोल में एक और है दुर्योधन का मंदिर तो उसके कुछ ही आगे नेतवार गाउं में है सूरे पुत्र दानवीर कर्ण का मंदिर और आज की गाथा का प्रारंभ करते हैं महाशक्तिशाली दानवीर कर्ण देवता के मंदिर से दरसल कर्ण को समर्पित इस मंदिर को शक्ति, शान्ति और मित्रता का प्रतीक माना जाता है इसके अलावा इस गाउं के आसपास लगभग 24 ऐसे गाउं हैं जहां लोग दानवीर कर्ण की पूजा करते हैं और उनके समक्ष अपना शीज जुकाते हैं ये लोग कर्ण को महाभारत का मात्रिक पात्र नहीं मानते बलकि कर्ण को देवता मानते हैं और उन्हें कुल देव या इश्ट देव मानकर पूजा करते हैं आपको जानकर आश्चरे होगा कि स्थान ये लोगों की कर्ण के प्रती इतनी आस्था और श्रद्धा है कि गाउं में अधिकतर मंदिर, कर्ण और कर्ण के साथी द्वारपालों वो कर्ण की गुरु माता के हैं। कहते हैं कि अगर किसी को सम्मान देना है तो उसकी अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए। यही सबसे बड़ा सम्मान होता है। और यकीन मानिए स्थान ये गाउं वालों ने कर्ण को अपना सम्मान देने के लिए उनकी अच्छाईयों को अपने जीवन में उतारने के लिए वर्षों पहले क्षेत्र में दहेज प्रथा को समाप्त कर दिया और साथ ही साथ जानवरों की बली भी प्रतिबंधित कर दी गई अब आप विचार कर सकते हैं कि अधर्म के रत पर सवार होने के पश्चार भी जिस सूर्य पुत्र दानवीर कंड को पूरा विश्व अपनी पलकों पर बैठा सकता है वो असल में कितने महान होंगे कंड मानवी स्वरूप में मात्र एक प्रकाश पुंज नहीं थे बल्कि एक दैवी अंश थे वो कंड का प्रताप ही था कि अधर्मी दुर्योधन का साथ देने के बाद भी उनकी अच्छाईयों को इस पूरे विश्व ने नमन किया और उनको एक सर्वश्वेष्ठ पराक्रमी योध्धा के तौर पर देखा यही कारण है कि स्थान ये लोग गीतों में कंड की महनता का गुणगान होता है और साथ ही साथ दुर्योधन के साथ उनकी मित्रता का बखान होता है चलिए बात करते हैं सूरे पुत्र कंड के प्रिये मित्र दुर्योधन की जिसके साथ ने भले ही अंजाने में करण की छवी पर ग्रहन लगाने की चेश्टा की हो परंतु जखोली के इश्ट देव दुर्योधन की छवी पर स्वैम ग्रहन लग गया है दरसल जकोली में दुर्योधन मंदिर का निर्मान, इस्थान ये लोगों द्वारा किया गया था ये वो लोग थे, जो अपने पूर्वजों के रूप में कौर्वों की पूजा किया करते थे यहां सोने की एक कुलहाड़ी को भी देखा जा सकता है माननेता है कि ये कुलहाडी कभी दुर्योधन की हुआ करती थी परंतु दुर्योधन की कुलहाडी यहां तक पहुँचने के लिए और ईश्ट देव के रूप में दुर्योधन को पूजे जाने के लिए उसका यहां तक पहुँचना भी आवश्यक्त था तो आखिर दुरियोधन यहां पहुँचा कैसे? इसका उत्तर हमें मिलेगा इस्थान ये लोगों में काफी प्रचलित एक मान्यता में जिसके अनुसार एक बार दुरियोधन ने वर्तमान के जॉनसार बावरक्षेत्र में हनोल की यात्रा की थी परंतु जब दुरियोधन ने यहां की सुन्दर्ता देखी तो वो आश्चर रिचकित हो गया उसने स्थान ये देवता महासू से प्राठना की कि वो उसे हिमालाय से लगती हुई घाटी दे दे महासू देवता ने उसकी ये बात सुईकार तो कर ली परंतु से एक वचन ले लिया कि वो अब से ख्षेत्र के लोगों की देखभाल करेगा और उनकी रक्षा का दैट भी उसका होगा दुरियोधन ने महासू देवता की बात सुईकार कर ली और तब से दुरियोधन इस्थान ये लोगों की देखभाल करने लगा और इस ख्षेत्र के लोग दुरियोधन की पूजा करने लगे माननेता है कि उस दिन ख्षेत्र के लोगों में हाहा कार मच गया करंदन विलाप प्रारंब हो गया जब महाभारत युद्ध में कौरव पराजित हो गये और दुरियोधन का बध कर दिया गया स्थान ये लोगों के लिए दुरियोधन एक महान रणनी दिकार और एक करतव परायन क्षत्रिय था उसकी महानता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उसने अपनी अंतिम लडाई में भी पांडवों में से उस युद्धा को चुना था जिसे पराजित करना अत्यधिक कठिन था और वो था महा बलशाली भीम जबकि दुरियोधन भली भाती जानता था कि वो गदा युद्ध में भीम के मुकाबले किसी भी अन्ने पंडव को आसानी से हरा सकता है फिर भी उसने अपने प्रतिद्वंदी के रूप में भीम को चुना और ये थी उसकी एक महान योद्धा की पहचान जिस पर स्थान ये लोग गर्व करते हैं परन्तु अब ये कर्व किसी गर्त में दब कर रहे गया है और कर्ण दुर्योधन की मित्रता की मिसाल इस दुर्योधन मंदिर पर आज एक ग्रहन लग चुका है दरसल कर्ण देवता की पूजा करने वाले स्थान ये लोग और उनके भक्त कर्ण को इश्ट देव पाकर गर्व महसूस करते हैं अपने को गौरवानवित समझते हैं क्योंकि कर्ण को पूरा विश्व एक महान पुरुष के रूप में देखता है परंतु दुर्योधन की छवी महाभारत के खलनायक की है और जब भी कोई बहरी व्यक्ति दुर्योधन के इस मंदिर को देखता है तो उसके सामने ये मंदि का सबसे बड़ा खलनायक था इससे गाओं वालों को बड़ी शर्मिंदगी उठानी पड़ती थी जिस कारण गाओं के लोगों ने मिलकर ये निर्णए किया कि अब इस मंदिर को दुर्योधन के रूप में नहीं बलकि महादेव शिव शंकर के रूप में पूजा जाएगा जिसके पश्चात इस दुर्योधन मंदिर को पूरे विधी विधान के साथ सोमेश्वर महादेव मंदिर में परिवर्तित कर दिया गया और अब नई पीड़ी को इस बात पर विश्वास करना भी मुश्किल होता है कि यहां कभी उनके इश्ट देव दुर्योधन की पूजा हुआ करती थी वो अब इस मंदिर को शिव मंदिर के रूप में ही पहचानते हैं और अब धीरे धीरे दुर्योधन की हर पहचान इस काओं के मस्तिष्क पटल से ओजल होती जा रही है और आन्शिक ग्रहन के पश्चाद अब यहां कंड दुर्योधन की दोस्ती पर पूर्ण ग्रहन लगने ही वाला है लोगों की भावनाओं और उनके इश्ट देवों के रूप में कंड दुर्योधन की पूजा को लेकर आपके मन में क्या विचार आता है और जिस तरह से दुर्योधन मंदिर अपनी पहचान खो चुका है उसे लेकर आपका क्या कहना है हमें जरूर बताईएगा तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबा कर चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा आपका दिन शुब हो